HCF of 168 and 126 by using division method and prime factorization. तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। पहले अपने प्राइम फैक्टर से करते हैं। प्राइम फैक्टर करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने कुछ प्राइम नंबर लिख रखे हैं। डिवाइड हम अपना दो से शुरू करेंगे। देखिए डिवाइड ऐसे समझिए, ऐसे किया जाता है। इसमें देखिए हमने टू का डिवाइड किया, जितने टाइम आपका डिवाइड होता है इसको यहाँ लिखना है। तो कितना टाइम होता है दोस्तों आपका, एट टाइम और फोर टाइम। किसी को डिवाइड करने में समस्या आ रही हो तो उसको ऐसे साइड में लिख के डिवाइड करके चेक कर लेना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगेन हम टू का डिवाइड करेंगे, कितने टाइम गया दोस्तों आपका, फोर टू टाइम गया। अगेन इसमें टू का डिवाइड किया, कितने टाइम गया, टू वन टाइम गया। अब देखिए इसमें आपका टू का डिवाइड नहीं हो रहा है तो मैं किसके पास चला जाऊंगा, थ्री के पास। थ्री का डिवाइड किया इसमें कितना, सेवन टाइम हो गया, और सेवन में सेवन का डिवाइड आपका वन टाइम। इसके तो ये आपके क्या आ गए दोस्तों, फैक्टर आ गए। अब यहाँ पे वन ट्वेंटी सिक्स की बात करते हैं। इसमें देखिए टू का डिवाइड किया मैंने, कितने टाइम चला गया, सिक्स और थ्री टाइम चला गया। उसके बाद देखिए इसमें टू का डिवाइड नहीं हो रहा है लेकिन थ्री का डिवाइड हो रहा है। कितने टाइम हो रहा है थ्री का डिवाइड, देखिए टू टाइम और वन टाइम। इसमें अगेन थ्री का डिवाइड हो रहा है कितना, सेवन टाइम, और सेवन में सेवन का डिवाइड हो रहा है आपका वन टाइम। ओके, समझ आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हमें किसकी बात करनी है यहाँ पर दोस्तों, HCF की बात करनी है। तो आप या तो इनके देखिए ऐसे फैक्टर लिखो, उसके बाद अपना HCF निकालो। यहाँ पे टू कितनी बार आया है आपका, देखिए थ्री बार आया है, उसके बाद थ्री वन बार आया है, सेवन और वन ट्वेंटी सिक्स के देखिए यहाँ पे टू वन बार है, उसके बाद थ्री टू टाइम है और सेवन वन टाइम है। ऐसे लिख के उसके बाद निकालो या यहाँ से डायरेक्ट काम कर दो। यहाँ पे HCF का मतलब क्या होता है आपका, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो आप तो बस सी एफ को देखिए, सी एफ क्या बोल रहा है, कॉमन फैक्टर, यानी आपको क्या करना है यहाँ पे दोनों का कॉमन फैक्टर लेना है, ठीक है। कॉमन फैक्टर क्या होता है, ऐसा फैक्टर जो कि इसका भी है इसका भी है, और उनको मल्टीप्लाई में लिख देना है। तो एक तो देखिए टू आ गया, दोबारा मैंने चेक करना है टू यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, तो मैं अगला अगला देखूँगा इसको थ्री को, थ्री यहाँ है यहाँ है, ठीक है, काम बन गया। उसके बाद सेवन देखो यहाँ है यहाँ भी है, ठीक है। या तो डायरेक्ट काम कर दो या फिर यहाँ से करते हैं तो वो एक ही बात रहती है। देखो टू यहाँ है यहाँ है, उसके बाद आपका थ्री यहाँ है यहाँ है, सेवन यहाँ है यहाँ है, एक ही बात है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इनका मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई करने का देखिए ट्रिक सीखिए। इसको देखिए हम मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन से कितना ट्वेंटी वन आता है, ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं कितना आ गया, फोर्टी टू आ गया। तो यहाँ पे इनका आपका HCF कितना है दोस्तों, फोर्टी टू है। और HCF आपका क्या होता है दोस्तों, ऐसा नंबर होता है जो कि दी गई संख्याओं को कंप्लीट डिवाइड करता है। यहाँ पे आप जब 42 का इसमें डिवाइड करेंगे तो कंप्लीट डिवाइड करेगा, इसमें भी डिवाइड करेंगे कंप्लीट डिवाइड करेगा, और ये हाईएस्ट नंबर होता है, यानी बड़े से बड़ा नंबर होता है। इससे आगे कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो कि इसको भी डिवाइड करेगा, इसको भी डिवाइड करेगा। हाँ, छोटा कोई भी हो सकता है, एक ले लो, दो ले लो, लेकिन ये क्या देता है आपको, बड़े से बड़ा नंबर निकाल कर देता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। चलिए हम अपना दूसरा मेथड भी सीखते हैं। कौन सा? डिवाइड करने वाला मेथड। उसमें हम क्या करते हैं डिवाइड करने वाले में, जो आपका छोटा नंबर है उसका बड़े नंबर में डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे 168 में हम डिवाइड करेंगे आपका इसका, तो एक टाइम चला गया, यहाँ पे कितना टू आ गया, फोर आ गया। अब देखिए रिवर्स डिवाइड किया जाता है इसे, ठीक है, ओके, समझ आ रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे इन पूरे को लेना पड़ेगा, तो चलिए पूरे को ले लिया मैंने। इसको मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि मेरा यह है, तो देखिए मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि तीन से गुणा करने से काम हो जाएगा। कितना, तीन से गुणा किया तो कितना आ गया मेरा, ये आ गया, माइनस किया जीरो आ गया। किससे डिवाइड हुआ कंप्लीट, फोर टू से कंप्लीट डिवाइड हुआ, यही आपका HCF है। तो देखिए उस मेथड से HCF निकाला तो भी फोर टू निकला, इससे भी फोर टू निकला। तो आपको आसान कौन सा लगा होगा, शायद ये आसान लगा होगा क्योंकि ये कम टाइम में आपको HCF निकाल के दे देता है। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।